नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra mishra में। कन्या राशि किस नाम से होगी शादी, कैसा रहेगा जीवन साथी का स्वभाव, कैसा रहेगा वैवाहिक संबंध। दोस्तों, कन्या राशि के जातकों शादी को लेकर सबके मन में कई तरह के सवाल उठते रहते हैं। सभी हसरत भरी निगाहों से देखते रहते हैं कि उनकी शादी कब होगी। शादी होने में कुंडली मिलान कुंडली मिलान का बेहद जरूरी है। इसके साथ ही कुंडली का सप्तम भाव किस राशि में है, कहीं राशि में मंगल ग्रह का दोष तो नहीं है। इन सभी चीज़ों का सही तालमेल के बाद ही शादी होती है। हालांकि ज्योतिष शास्त्र में राशि के आधार पर शादी कब होगी, किससे होगी, लड़की या लड़के क्या नाम होंगे, उनके स्वभाव कैसे रहेंगे, इसके बारे में विस्तार से बताया गया है। इसी गणना के आधार पर आज मैं आपको बताऊंगा कि कन्या राशि किस नाम की लड़की या लड़के से शादी करें, उसका स्वभाव कैसा रहेगा, इस बारे में बताऊंगा। तो चलिए विस्तार से जानते हैं। कन्या राशि के लड़कों का नाम टो, पा, पी, पु, शा, ड़ा, हा, पे, पा, पी अक्षर से शुरू होता है, जैसे कि पवन, प्रकाश, प्रदीप। अगर आपकी राशि कन्या है और आपका नाम प अक्षर से शुरू होता है तो आपकी शादी आ, सा और बा और का अक्षर से ए, स से शुरू होने वाली लड़की से होगी, जैसे कल्पना, स्वरा, सुरभि, बबीता, अनीता, सपना, स्वीटी या फिर श्वेता आदि से। इस तरह कन्या राशि के लड़कियां शादी ए, पवन, प्रकाश, प्रदीप, प्रणव, प्रभात आदि नाम के लड़कों से हो सकती है। इसको आप ऐसे समझ सकते हैं कि पी नाम के लड़के और लड़कियां, इनकी शादी ए एस बी नाम से होती है। आइए अब राशि के लड़के लड़कियों का स्वभाव जानते हैं। कन्या राशि के लड़कियों का स्वभाव। कन्या राशि की लड़कियां अपने जीवन साथी के लिए ईमानदार होती हैं। इनका मकसद केवल और केवल अपने पति की ज़िंदगी में खुशियां लाना होता है। इनके साथ जो लड़के रहते हैं उनके जीवन में खुशियां आ सकती है। इस राशि की लड़कियां अपने दिल और दिमाग दोनों से काम लेती हैं। ये भावुक और रोमांटिक होती हैं। ये शांति से अपने जीवन साथी को जांचती हैं, परखती हैं और रहती हैं। कन्या राशि के लड़के का स्वभाव। इस राशि के लड़के भक्त तरह के होते हैं। ये आपका बहुत ही ख्याल रखेंगे। इस राशि के लड़के बड़े ही शर्मीले होते हैं। इन्हें सच्चाई और सादगी बहुत ही पसंद होती है। आपके लिए किस्मत के खुले जैसे कि होंगे। ज्योतिष गणना के अनुसार ये आपको जानकारी दी गई है। देखिए दोस्तों, क्या होता है कि लड़के और लड़कियां, इनका स्वभाव हर व्यक्ति के जीवन में इनका जो स्वभाव होता है वो ग्रहों के हिसाब से होता है। ज्योतिष गणना के अनुसार ये आपको जानकारी दी गई। इसमें बदलाव संभव है। व्यक्ति के कर्म के अनुसार पर भी राशिफल के परिवर्तन होते रहते हैं। ऐसे में आप हमेशा कर्मशील बने रहें। आशा करता हूं कि आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। तो वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जय शनिदेव।